Tata punch की एक्स शोरूम प्राइस पाँच लाख उनचास हज़ार रुपये से शुरू होती है, जो आपके हाथ में आते आते यानी ऑन रोड प्राइस की बात करें तो लगभग छः लाख चालीस हज़ार के आसपास बैठती है। यानी आपके हाथ में छः लाख चालीस हज़ार रुपये है तो आप Tata punch का बेस मॉडल खरीद सकते हैं। पर यदि आपके पास इतने रुपये ना है तो फिर आप जाएंगे कार लोन की तरफ। तो यदि किसी भी बैंक के पास आप जाते हैं तो एटी परसेंट जो गाड़ी की प्राइस का एटी परसेंट है वो आसानी से आपको लोन मिल जाता है। यानी छः लाख चालीस हज़ार का यदि एटी परसेंट आप लोन लेते हैं तो पाँच लाख दस हज़ार रुपये आपको लोन अमाउंट मिल जाएगा बैंक की तरफ से, और बाकी का एक लाख तीस हज़ार रुपये आप डाउन पेमेंट करेंगे। यदि कोई भी बैंक यदि आठ परसेंट कार जो लोन की इंटरेस्ट रेट है वो आठ परसेंट आपसे लेती है तो पाँच साल के लिए आप धीरे धीरे पाँच लाख दस हज़ार रुपये चुकाएंगे, लेकिन इसके साथ साथ पाँच लाख दस हज़ार के रूप साथ एक लाख दस हज़ार के आसपास इसका ब्याज भी चुकाएंगे। लेकिन ये जो समय है यदि आप पाँच साल के लिए ले रहे हैं तो दस हज़ार रुपये प्रति महीने आपकी ई एम आई कटेगी, और यदि आप सात साल के लिए ले रहे हैं तो इससे कुछ ज़्यादा कुछ कम आठ हज़ार के आसपास ई एम आई कटेगी। इसी तरह से यदि बहुत सारे जो बैंक्स है वो ऐसे भी है जो एक्स शोरूम प्राइस गाड़ी की होती है वो लोन के रूप में दे देती है। हालांकि कुछ बैंक्स ऐसी भी है जो इससे भी ज़्यादा देती थी, लेकिन एक्स शोरूम प्राइस यदि आप पाँच लाख पचास हज़ार रुपये लोन के रूप में ले लेते हैं तो पीछे केवल नब्बे हज़ार रुपये आप जो है वो डाउन पेमेंट दे करके, यानी नब्बे हज़ार रुपये आप कैश दे करके गाड़ी खरीद सकते हैं पाँच साल के लिए। उसके बाद आपको प्रत्येक महीने ग्यारह हज़ार रुपये जो है ई एम आई कटौती आपको करनी पड़ेगी। यदि आठ का इंटरेस्ट रेट है, इससे कम होगा तो आपको कम ई एम आई देनी पड़ेगी, ज़्यादा होगा तो ज़्यादा ई एम आई देनी पड़ेगी। और यदि यही लोन यानी पाँच लाख पचास हज़ार रुपये आप सात वर्ष के लिए लेना चाहते हैं तो इसके बदले आपको प्रत्येक महीने आठ हज़ार पाँच सौ के आसपास की ई एम आई देनी पड़ेगी और धीरे धीरे ये सात साल में चुकता हो जाएगी। लेकिन यदि पाँच लाख पचास हज़ार रुपये आप लोन के रूप में लेते हैं और पाँच साल में इसे चुकाते हैं तो ब्याज पेटे आपको लगभग एक लाख बीस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा चुकाने पड़ेंगे। तो इस तरह से यदि आप कार खरीदने का विचार कर रहे हैं और आपकी एक रेगुलर इनकम है, भले ही अभी आपके पास पूरे पैसे ना हो, तो मामूली सा या नाम मात्र का डाउन पेमेंट दे करके भी आप कार खरीद सकते हैं। अब साथियों, यदि आप भी अपनी ईएमआई कैलकुलेट करना चाहते हैं या आप देखना चाहते हैं कि आपको कितना लोन लेना चाहिए और किस तरह से आपको मंथली उसका वापस जो है ईएमआई देनी पड़ेगी, तो इसके लिए आपको बहुत सारे कैलकुलेटर मिल जाएंगे जो ऑटो वेबसाइट्स है, उन पर भी आप विजिट कर सकते हैं और अपना कैलकुलेशन कर सकते हैं। Thank you.